जय हिंद दोस्तों, Govt Pvt Job Alerts में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं आपके haryana police constable की कट ऑफ के बारे में। देखिए, इससे पहले भी हमने काफ़ी वीडियोस निकाली थी, एक दो वीडियोस निकाली थी और उसमें हमने आपको बताया था कितनी कट ऑफ जाएगी कितनी नहीं जाएगी। तो देखिए, cut off on an average वही गई है जो हमने पहले बताई थी, प्लस उसके साथ साथ क्या हुआ कि नॉर्मलाइजेशन ने भी काफ़ी अपना काम किया है। तो जैसे कि हमने बताया था आपको कि नॉर्मलाइजेशन में भाई बहुत ज़्यादा काम होने वाला है। जैसे कि काम क्या मतलब मैं बताऊँगा आपको कि जैसे कि काफ़ी बच्चों का क्या था कि कोई इकतीस को सुबह दे के आया, कोई बंदा इकतीस को शाम को दे के आया और वो कोई एक तारीख को मतलब एक नवंबर को अपना सुबह या शाम दे के आया। तो देखिए, हमने आपको बताया था कि दो दो चार चार नंबर का फ़र्क बिल्कुल पड़ेगा, लेकिन कुछ बच्चे तब अड़ गए थे कि नहीं इतना नहीं पड़ेगा, ये होगा ये होगा। तो देखिए, अपनी राय सबकी ठीक है। देखिए, आपके सबके हिसाब से सबको ठीक ही लगता है कि हम ठीक बोल रहे हैं या हमने पर्सनली एक्सपीरियंस किया है कि हम एग्ज़ाम दे के आए हैं तो हम इस बेस पे अपना एक्सपीरियंस बता सकते हैं। तो देखिए, उनका जो है वो ठीक है, लेकिन जो हमने आपको पिछली बार ही बताया था हम अभी भी उसी पर हैं। और देखिए, अभी हम बात करेंगे आपके कितनी आपकी फिजिकल के लिए कट ऑफ गई है। जैसे कि आप लोगों को पता है अड़तीस हज़ार पाँच सौ के करीब आपके बच्चे बुलाए गए हैं फिजिकल के लिए और आपका जो फिजिकल है वो सत्रह तारीख से शुरू होने वाला है। अगर आपको उसके लिए भी वो वीडियो चाहिए कि क्या क्या चीज़ें लेके जानी है, डॉक्यूमेंट कौन कौन से लेके जाने हैं, कोई साथ ले जाएँ नहीं ले जाएँ, एक दिन पहले जाएँ, मतलब ये सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस कर लेंगे। अगर आपको ज़रूरत हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। उसके साथ साथ हमने एक टेलीग्राम चैनल स्टार्ट किया है, तो उसमें भी आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि जो भी रिजल्ट होता है या जो भी कोई नई चीज़ होती है, अपडेट होती है, ऑब्जेक्शन आपको लगाना है, कब लगाना है, या आपका कोई कौन सा नोटिस नया आया है, तो उसके बारे में हम उसमें आपको अपडेट देते रहते हैं। तो अगर आपको वो ज्वाइन करना है तो हम आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा देंगे, तो अगर आपको वो ज्वाइन करना है तो कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए कितने नंबर पर फिजिकल आया है, क्योंकि देखिए कुछ बच्चे क्या कह रहे हैं कि मेरा साठ नंबर थे, मेरा नहीं हुआ, मेरे फ्रेंड के पचपन थे, तिरपन थे, बावन थे, उनका हो गया। तो देखिए, जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया था कि नॉर्मलाइजेशन अपना काम करेगा और उसने अपना काम किया है, और हम आपको बताएंगे कितना काम किया है कितना नहीं किया है। आ, कल से हम ये इसी चक्कर में लगे हुए थे, जितने भी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है उनसे पूछ रहे थे कि आपके कितने नंबर थे, कितने पे कट ऑफ हुई है, क्या कैटेगरी थी आपकी, या आपका कौन सी शिफ्ट थी, या कौन से दिन आप दे के आए थे, मतलब इकतीस को दे के आए हैं, एक को दे के आए हैं या दो को दे के आए हैं। तो उसके बेसिस पर हमने एक देखिए रफ एस्टिमेट बताया, कोई गारंटी नहीं दे रहे हैं कि सिर्फ यही होगा यही होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, हम अपने अंदाजे से बता रहे हैं। और अगर आपका उस नंबर से कम में हुआ हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, क्योंकि देखिए किसी भाई का भला हो जाएगा। और उसी के बेसिस पर हम आपको ले लेकर आए हैं, क्योंकि यूट्यूब पे या ऑनलाइन क्या है कि काफ़ी ज़्यादा र्यूमर है, क्योंकि बच्चों को समझ नहीं आ रहा कि मेरा नहीं आया, इसका आ गया, कैसे आ गया। तो एक थोड़ा सा एक प्रीव्यू हम आपको देंगे, मतलब कैसे हुआ है, कितने आपके नंबर थे, कितने बच्चों के आए हैं, कितने नंबर के बेस में। तो चलिए उसके बाद बात करते हैं आपके फिजिकल से संबंधित। और भी अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें बता सकते हैं।
हाँ जी, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए अभी हम कांस्टेबल की आपकी जो भी कट ऑफ थी वो बता देते हैं। तो देखिए जो आपका 31 दिसंबर, देखिए हमने कैसे मेंशन किया आपको 31 दिसंबर, 1 नवंबर और 2 नवंबर का। उसके बाद देखिए मतलब आपकी जो सुबह की है और आपकी जो शाम की है, तो मैं यहाँ पे एक लाइन खींच लेता हूँ। ये हम आपको सुबह की बताएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे आपको शाम की बताएंगे। उसी हिसाब से हम यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं और उसी हिसाब से हम यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं। तो मतलब यहाँ पे आपकी सुबह की होंगी और यहाँ पे आपकी क्या होंगी, यहाँ पे आपकी शाम की होंगी। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले जैसे कि हमने एक महीने दो महीने पहले बताया था पेपर के बाद ही कि जो 31 तारीख का पेपर था और जो सुबह का पेपर था वो डिफ़िकल्ट था, मतलब थोड़ा सा मुश्किल था पहले वालों से लेकर। और क्या था कि काफ़ी बच्चे पहले देखिए एक सरप्राइज़ भी होता है कि 31 को कैसा पेपर आ गया, तो एक वाले उसी हिसाब से प्रिपेयर करके जाएंगे, दो वाले उससे अच्छे से प्रिपेयर करके जाएंगे कि ये चीज़ें आ रही हैं, इस कंसेप्ट से पूछा हुआ है तो थोड़ा बहुत हम इसके बारे में देख लेते हैं। जैसे कि एप्टीट्यूड के क्वेश्चन थे, जैसे टाइम वर्क का क्वेश्चन था, जो दिन का और काम का वर्क था क्वेश्चन था, तो वो जिनको 31 का नहीं हुआ होगा सॉल्व, वो एक और दो को देख के चले गए होंगे। तो ये तो सिंपल सी चीज़ है। तो अब देखिए, अब हम बात करते हैं आपकी कट ऑफ के बारे में। ये देखिए कोई परमानेंट नहीं है या कोई गारंटी नहीं ले रहे हैं, बस एक रफ एस्टिमेशन है। और बच्चों से जैसे भी पूछा, जिसका भी हुआ उसका कितना था, उससे नीचे वाले का हुआ नहीं हुआ, तो ये सारी इन चीज़ों के बारे में हमने थोड़ा सा अंदाज़ा लगाया है। तो यहाँ पे देखिए जो आपका मॉर्निंग का है 31 का, इसमें आपका जो 52 नंबर थे, मतलब देखिए 51 का भी मिला था लेकिन कोई सर्टिफाई हुआ नहीं क्योंकि उन्होंने अपना रोल नंबर भेजा नहीं था, तो हम 51 का बोल नहीं सकते, लेकिन हाँ 52 का कंफर्म था कि 52 का हुआ था। उसके बाद ये आपका मॉर्निंग का हो गया, और इवनिंग में जो 52 था उसका हुआ था, इवनिंग में जो आपका जनरल था उसका उनसठ साठ का बता रहे हैं, मतलब आप 59 या 60 ले लीजिए। और अगर किसी का 58 में हुआ है, क्योंकि देखिए हमने पता करने की कोशिश की लेकिन हम कर नहीं पाए, अगर किसी का 58 में भी इवनिंग में हुआ जनरल का तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। उसके बाद बात करते हैं ईडब्ल्यूएस का। तो देखिए ईडब्ल्यूएस हमने पहले भी बताया था, काफ़ी बच्चों ने अच्छा अच्छा बोला भी था कि ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ होगी वो जनरल से कम जाएगी या ज़्यादा जाएगी। हमने जो फीमेल का था, फीमेल के टाइम पे ही बताया था कि फिजिकल की कट ऑफ ज़्यादा जाती है ईडब्ल्यूएस की हमेशा ही हमेशा, मतलब बच्चे बहुत हो रहे हैं, जनरल के बच्चे कम हो गए हैं क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा हरियाणा यहीं पे आ गया है। तो अब देखिए ईडब्ल्यूएस की जो आपकी कट ऑफ है वो है आपकी 55 आपकी सुबह की गई है, मतलब 55 नंबर जिनके भी 55 नंबर 55 क्वेश्चन, माफ़ कीजिएगा ये हम क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, कहीं आप कंफ्यूज हो जाओ नंबर से, ये सिर्फ हम क्वेश्चन की बात कर रहे हैं क्योंकि जो नंबर का आपका जो पंगा हुआ वो आपकी डीवी मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही आएगा, अभी तो सबका ही नंबर के हिसाब से चलना है। उसके बाद देखिए ये आपका 55 हो गया, और यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे आपका 58 में जो है आपका इवनिंग का है।
उसके बाद बीसीबी का बात करते हैं तो बीसीबी में क्या है कि आपको यहाँ पे चौवन का है और उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे ये चौवन है बीसीबी का और जो आपका इवनिंग का है, इवनिंग शिफ्ट है आपकी वो अट्ठावन है। इवनिंग कितनी है आपकी? अट्ठावन है। उसके बाद जो आपका बीसीए है, बीसीए क्या है आपका? बीसीए आपका इक्यावन नंबर अभी तक हमारे पास जो सर्वे का हिसाब से आया है वो हमारा इक्यावन आया है और जो इवनिंग की आई है वो साठ नंबर पे आई है। इवनिंग कितनी आई है? ये साठ नंबर है, छः थोड़ा ठीक कर लीजिएगा, ये आपका साठ नंबर पे आया है। उसके बाद जो आपका एससी है, एससी कितना आया है? एससी आपका आया है बावन नंबर पे और इवनिंग का आया है आपका चौवन नंबर पे। कितने पे आया है? चौवन नंबर पे। उसके बाद ऐसे ही देख लीजिए, एक नवंबर का बात कर लेते हैं। जो आपकी एक नवंबर की थी वो थी आपकी जो जर्नल की है, सुबह सुबह की बात है, जो सुबह की बात है वो है आपकी पचपन नंबर पे आई है आपकी सुबह सुबह। और जो आपकी इवनिंग है, मतलब जो शाम वाला है वो एक नवंबर का, उस पर आपकी आई है अट्ठावन नंबर आई है। उस पर कितनी आई है आपकी? अट्ठावन नंबर आई है। उसके बाद अब बात करते हैं आपका ई डब्ल्यू एस। तो जो ई डब्ल्यू एस है उसमें ये जो एक नवंबर का है, शायद शिफ्ट थोड़ी ईजी ही होगी क्योंकि एक नवंबर के काफ़ी ज़्यादा उछाल है नंबरों में। तो जो एक नवंबर का मॉर्निंग वाला है वो हमें इकसठ ही बताया गया है अभी तक, और जो इवनिंग वाला है वो भी इकसठ ही बताया गया है। ये आप देख लीजिएगा, इकसठ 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 ही बताया गया है दोनों का अभी। और उसके बाद देखिए ये हमारी जो बीसीबी की है, बीसीबी की यहाँ पे आपकी जो मॉर्निंग की है वो आपकी उनसठ नंबर पे बताया गया है। और जितना भी हमें पता चला है, देखिए कोई गारंटी नहीं दे रहे हैं, बार बार यही चीज़ बोल रहे हैं क्योंकि कमेंट सेक्शन में कहीं या फिर। उसके बाद देखिए जो आपका बीसीबी की है, बीसीबी की आपकी उनसठ नंबर मॉर्निंग का आया है। और यहाँ पे देखिए शायद सबसे हाईएस्ट यही है तिरसठ नंबर, एक सेकेंड, तिरसठ नंबर मतलब आपका सिक्सटी थ्री नंबर आपका क्या है, इवनिंग का आया है। यहाँ पे आप तिरसठ लिख लीजिए, ये तिरसठ आपका इवनिंग का आया है। उसके बाद आपकी बीसीए की बात करते हैं। बीसीए में आपका जो एक नवंबर का है वो आया है आपका छियालीस नंबर का आया है, और जो आपका इवनिंग का है वो आपका तिरपन नंबर का आया है, तिरपन नंबर का आया है। शायद चौवन नंबर का भी आया था, तिरपन का शायद कंफर्म नहीं है, लेकिन आप चौवन कर लीजिए क्योंकि कंफर्म नहीं हुआ था। और उसके बाद जो आपका एससी का है, एससी आप देखिए यहाँ पे जो ऑन एन एवरेज वही है आपका एससी का कितना हो जाएगा, आपका एससी का आया है तिरपन नंबर, और जो आपका इवनिंग का है वो आया है आपका चौवन नंबर। उसके बाद देखिए सेकंड का बात करते हैं, जो दो नवंबर है वो भी शिफ्ट इसी के हिसाब से थी, ये दोनों एक ही हिसाब से थी, क्योंकि देखिए हम नहीं बोल रहे, क्योंकि पिछली बार भी जब बोल रहा था काफ़ी बच्चों ने काफ़ी चीज़ें बताई थी, लेकिन हम नहीं बोल रहे, ये आपकी नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ बोल रही है। अब आप एचएसएससी को कुछ भी बोलिए, लेकिन जो हमें पता चला है हम आपको उसके हिसाब से बता रहे हैं। तो देखिए जो मॉर्निंग की आपकी जर्नल की आई है वो आई है छप्पन नंबर, और जो शाम की आई है आपकी वो आई है आपकी साठ नंबर पे। उसके बाद बात करते हैं आपकी बीसी सॉरी ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं। ईडब्ल्यूएस आपका ये आया है आपका अट्ठावन नंबर पे आया है आपका ईडब्ल्यूएफ का, ईडब्ल्यूएस का अट्ठावन नंबर पे। और जो आपकी इवनिंग की आई है, ये आई है आपकी तिरसठ नंबर पे, ई डब्ल्यू एस की है आपकी तिरसठ नंबर पे आई है। उसके बाद बात करते हैं बी सी बी की, बी सी बी की बात करते हैं। उसके बाद जो बी सी बी में है वो आपका सेम है, आपका यहाँ पे जो ई डब्ल्यू एस का है वही है आपका 58 है, और जो आपका बी सी बी का इवनिंग सेशन है वो आपका 55 नंबर है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट बात करते हैं बी सी ए की बात कर लेते हैं। तो जो आपका बी सी ए है उसमें जो मॉर्निंग की है वो आपकी 60 क्वेश्चन पे आई है। देखिए ये बात बताई कीजिए कि बी सी ए की हमेशा कम जाती है या बी सी बी की हमेशा कम जाती है, क्योंकि यार ये क्या है आपकी, ये फिजिकल की कट ऑफ है, इसमें कुछ ऐसा नहीं होता। अब आप देखिए जर्नल से ज़्यादा सबकी कट ऑफ जा रही है। अब इसका मतलब क्या है कि आपका कि जो आपकी जर्नल की है वो सबसे नीचे चली जाएगी, नहीं नहीं, ये सिर्फ आपकी फिजिकल के लिए है। जितने उन्हें नंबर ऑफ बच्चे लेने हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लेने हैं, उसे वो मल्टीप्लाई कर देते हैं 7 से और बस वो सीधा बुला लेते हैं। वो इतना नहीं सोचते, क्योंकि वो चीज़ें जो होंगी वो बाद में होंगी, फिजिकल के बाद जब आपका डॉक्यूमेंट वगैरह सारी चीज़ें चेक हो जाएंगी, वो उसके बाद का सीन है। उसके बाद आप यहाँ पे देखिए बात करते हैं बीसीए की। बीसीए का मॉर्निंग हो गया आपका, बीसीए की जो मॉर्निंग थी वो 60 नंबर हमने बताई थी आपको, और जो बीसीए की इवनिंग थी, जो बीसीए की आपकी जो इवनिंग थी वो 52 नंबर बताइए, बीसीए की इवनिंग 52 नंबर बताइए। और उसके बाद आपका एससी रह गया, एससी बच गया। एससी देखिए, एससी आपका क्या है कि जो आपका एससी है 2 नवंबर का मॉर्निंग में आप इसे 51 नंबर ले सकते हो, और जो इवनिंग में आप इसे 52 नंबर ले सकते हो। तो ये देखिए, ये हमारे हिसाब से है, आ, कोई कंफर्म या कोई गारंटी नहीं दे रहे हैं, लेकिन जैसे भी हमने जितने भी स्टूडेंट्स थे इधर उधर जिनसे भी पूछा है कि हो गया, कितने नंबर थे, कितने क्वेश्चन सही थे, तो उन्होंने अपने हिसाब से बताया और ये हमने आपके लिए प्रिपेयर कर लिया है। तो चलिए आप देख सकते हो यहाँ पे, और अगर आपका इनसे कोई अलग हो या इनसे कम में हुआ तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि किसी भलाई का भला हो जाएगा। और देखिए जो फिजिकल की हमने आपको बताया 17 तारीख से शुरू हुआ आपके, मतलब आज आपकी 13 हो गई है तो 4 दिन बाद से आपके शुरू हुआ, 28 तारीख तक चलेंगे। और जैसे कि लगभग लगभग आपको जो 4000 बच्चे हैं, 4000 बच्चे हैं वो बुलाए जाएंगे। कितने बच्चे बुलाए जाएंगे? 4000 बच्चे रोज़ बुलाए जाएंगे। और उसके साथ साथ चलिए नोटिस भी हम आपको दिखा देते हैं, और उसके साथ जो टेलीग्राम के चैनल है वो भी बता देते हैं। अब यहाँ पे देखिए, ये स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पे देखिए हम इसमें सारी चीज़ें आपके लिए डालते रहते हैं, जो भी आपका न्यूज़पेपर कटिंग्स होती हैं या जो नई अपडेट आती है एचएसएससी की तरफ से या आपकी आंसर कीज़ हो गई, मतलब ये सारी चीज़ें हम डालते रहते हैं। जो आपका ग्रुप है वो मैं बता देता हूँ आपको, हरियाणा एग्ज़ाम्स 2021 के नाम से है। मैं आप यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, Haryana H A R Y N A Haryana exams और 2021 2021 इसके नाम से चैनल है। आप स्टार्ट ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी सारी नोटिफिकेशन जो होती है, देखिए सारी चीज़ों के बारे में वीडियो नहीं बना सकती क्योंकि कभी बाहर भी होते हैं या कुछ बिजी होता है शेड्यूल, तो कुछ सारी चीज़ों के बारे में नहीं बता सकते, लेकिन जो चैनल है, टेलीग्राम चैनल है, उस पर हम सारी चीज़ें मेंशन कर देते हैं। और देखिए ये हम आपको दिखा देते हैं, जो रिजल्ट आया था आपका, वो आपका रिजल्ट आया था आ, कल की बात है, कल जो आपका ग्यारह को देखिए हमने ऑलरेडी अपडेट कर दिया था यहाँ पे और नाइनटीन एटीन पे। और जो दूसरा नोटिस है, मतलब जो आपका फिजिकल का नोटिस है, वो भी हमने ऑलरेडी मेंशन कर दिया था। लेकिन ये था कि छोटा नोटिस है, इसके लिए क्या वीडियो बनाएंगे, सोचा जब कट ऑफ की वीडियो मिल जाएगी तो उस पर ही हम इसे कंटिन्यू कर लेंगे। तो आप यहाँ पे देख लीजिएगा, ये आपका मेल कांस्टेबल है सत्रह से अट्ठाईस, जो हमने अभी आपको बताया था, ये हो गया आपका सत्रह से अट्ठाईस, ताऊ देवीलाल वही आपका यहाँ पे होता है हमेशा रोड पे। और जो P M T P S T है, मतलब जो आपका मेजरमेंट है और जो डॉक्यूमेंट दिखाने हैं आपको, ये तीन से तीन जनवरी से आपके बीस जनवरी तक चलेंगे। और ये कहाँ पे है? ये परेड ग्राउंड पंचकुला में है। उसके बाद देख लीजिए, ये तो सबको ही पता होगा, इसमें क्या ही डिस्कस करना है। और उसके बाद पीएमटी भी देख लीजिए, ये भी सारी चीज़ें आपको पता ही होंगी। और उसके बाद देखिए जो आपका डेट, जो आपके एडमिट कार्ड होंगे कब से स्टार्ट होंगे, आपके चौदह दिसंबर से शुरू होंगे। मतलब आज आपकी तेरह है तो कल से आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे और एक दो दिन ऊपर नीचे भी हो सकता है। देखिए कोई गारंटी नहीं है HSSC की, लेकिन हाँ चौदह को उन्होंने मेंशन किया है तो शायद रात तक या दोपहर तक आ जाएँ आपके। और उसके बाद देखिए ये आपका नोटिस था, आप यहाँ पे देख लीजिएगा और ये सारी चीज़ें आप एक बारी गो थ्रू करके जाइएगा। और देखिए हम तो आपको यही सजेस्ट करेंगे कि कोई दो नंबर का काम मत कीजिएगा, क्योंकि अभी एस एस आई में भी क्या हुआ है, हरियाणा जो एस आई का पेपर हुआ था उसमें भी चालीस पचास बच्चे फंस गए हैं। तो उनका क्या है कि तीन साल के लिए बैन हो गए हैं वो। तो हम तो आपसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि आप कोई भी या दो नंबर का काम या किसी और की जगह पे फिजिकल मार आना या कुछ भी हो, आप ये सब चीज़ों से बचिए, क्योंकि लाइफ आपकी है, आपके पेरेंट्स आपका इंतज़ार कर रहे हैं। तो चलिए गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में। और वीडियो कैसी लगी हो तो ज़रूर बताना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जो भी नोटिफिकेशन होंगी वो हम आपको इस चैनल पर प्रोवाइड करते रहेंगे। चलिए गाइस मिलते हैं, ऑल द बेस्ट एंड जय हिंद।